चात्रों के बीच रचनात्मक नवचार प्रदोग की और वैग्यानिक सोच के संस्कृति को बढ़ावा के उदेश से CSIR नई दिल्ली और DST हर्याना के सहयोग से गुरुग्राम युनिवरस्टी के परिशर में दोधिवस्टिय साइंस कॉनक्लेव और एग्रुटेक एक्सपो 2023 आयुचित किया गया जिसके समापन समारों में मुख्य अती थी के तौर पर स्चार्टप ओडिशा के कारिकारी अध्यक्स जॉक्टर उंकार राय विशेष्ट अती थी प्रफेसर आसीम अली खान कुरुग्राम युनिवरस्टी के कुलपती प्रफेसर दिनेश कुमार समी कई हस्तियों ने शिर्कत कि इस दौरान समारों में शात्रों और युवा पृतिभाग्यों के लिए उप्योगी विशेष कारिक्रम का भी आयोजन किया गया वहीं आपको उता दे जिसमें आपने भर भारत विशेपार विज्ञान मॉटल के प्रदोशनी साइंस काटून शो और मंडल की सेर शो कटपुतनी प्रदोशन और आलू की कहानी शो श्चामित था इस संपुन आयोजन में शात्रों के साथ ही देश के अलग-अलग राज्यों से भी लोगों ने साइंस कॉन्क्लेव और एग्रोटेक एक्स्पो में हिस्सा लिया मुख्याती थी स्टार्ट पोलिशा के कारेकारी अद्यास जोक्टर उंकार राए अपनी संबोधने भारतिय संस्क्रिफी एवं ग्रामीन भारत की वैफब शाली इतिहास पर बात करते हुए नसर राए उन्होंने कहा कि भारत सरकार जामीन शेत्रों के विकास औरम आजी बगा के अफसर स्टेचन के लिए विविन प्रकार की योजनाई चला रही है जिसकी माध्यम से एक भारत स्ट्रेश्ट भारत का निर्मान किया चा सके मोधी सरकार हो या मनोर सरकार सभी सरकारों का मकसद यह होता है कि किसानों की खासकर जो हमारे अंदाता है उनकी इंकम कैसे बढ़ें और एक बड़ी पहल गुरुग्राम यूनिवस्टी में यहां के वाइस चांसलर है दिनेश अगरवाल जी उन्होंने एक बड़ी पहल की ह एक साइंस कौनक्लेव यहां शुरू किया गया है खासकर किसानों के हित को देखते हुए सर इसके बारे में बताईए बड़ी अनुठी पहल है और बहुत जरूरत है इसकी जी देखिए सोलंकी जी इस बार हमने जो हमारा साइंस कौनक्लेव स्टूडेंट्स के लिए हम और यह कि अगर वो अपनी इंकम बढ़ाना चाहे तो कौन-कौन सी टेक्लोजीज हैं जिनको यूज करके वो अपनी इंकों को बढ़ा सकता है तो आप जानते हैं CSIR जो एक बहुत बड़ी और्गनाईजेशन है उसकी 40 के करीम लेबरोटरी जो अल ओवर इंडिया है तो CSIR हमार उन्हें इसको क्रीट किया है कि अप्रॉड़ीट की जिब कीमत करी का इब बहुत जादा नहीं होती, बहुत कम होती है, जब किसान पैदाकरता है तो उसको जज्यादा नहीं होता, लेगन ये प्रोड़ीट की लाइफ, five-ो जो गानते है उसको बढ़ा सकते हैं और बढ़ा ऐसे ये कि आप साथ में लेबरेट्री देख सकते हैं यहाँ पर यह हमारी CSIR की दूसरी लेबरेट्री है MP बोपाल से आये हैं यह तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे इनके प्रॉड़क्ट हैं जो वेस्ट मैट्रियल निकलता है किसानों का जैसे हमारे किसान जलाते हैं वो आपको पता है पॉलिशन इतना बढ़ जाता है पराई जो जलती है उस पराली को यूज कर सकते हैं प्रॉड़क्ट बनाने के लिए यह कई बर ऐसे चीज़े हैं जिनसे बहुत बड़ा फाइवर देखो यह कितना बड़ा फाइवर निकल रहा है इसका इसकी बड़ी स्रें है और किसानों को इस एक्सपर्टीज के बारे में जाने को मौका मिला इसके माध्यम से एक और बड़ी चीज जिस तरह से किसानों कि यह बड़ी चीज यही है कि जो अवेरनेस जिस लेवल पे होनी चाहिए वो जाग रुखता नहीं पहुंचती है और खासकर साइंस का टेक किसानों के घर के पास में ऐसी अगर सुविदा करें कि उनको पता चलेगी टेक्नोजी अबलेबल हैं तो धीरे धीरे इन टेक्नोजी को यूज करेंगे और बजाए कि नॉर्मल फसल पैदा करें गैंगों की चावल की उसके बजाए को अल्टरनेट कॉप्स भी वो किसानों को इस चीज के बारे में पता चले और जैसे पता चलेगा कि वो किसान बहुत तेजी से उसको आगे अपनाने के लिए त्यार भी है कल मैंने देखा बहुत सारे लोगों से बात भी की और वो कापी ज्यादा एक्साइटेड थे उनको बहुत अच्छा लगा कि पहली इस शित रूप से यहीं उमीद करते हैं कि एक बड़ी चीज बनेगी क्योंकि एक नजीर जिस तरह से गुरुग्राम युनिवस्टी ने पेश की है खासकर टेक्नोलोजी से साइंस से किसानों को जोड़ना उनको जानकारी देना ये एक मील का पत्थर सावित होगी सुंदर सुलंकी इडिया न्यूज गुरुग्राम इन्ही खबरों के साथ अस बुलेटिन बस इतना ही बने रही इंडिया न्यूज हर्याना के साथ नमुश्कार